हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS Hindi.
नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का StudyIQ IAS Hindi में। मेरा नाम है Atul Jain और आप सभी जानते हैं कि मैं आज के दिन की कुछ खास और बड़ी खबरें लेकर आपके सामने आता हूं। मध्य प्रदेश में चुनाव का मौसम है, यह बात हम सभी जानते हैं। तो अब चुनाव के मौसम में थोड़े बहुत वाद विवाद जो है वो आम हैं। अक्सर पार्टियों में विवाद होते हैं, सभी पार्टियां एक दूसरे पर चुनावों में गड़बड़ी करने का भी आरोप लगाती हैं और कई बार क्या है कि वो एक दूसरे पर इस प्रकार के भी आरोप लगाती हैं। खास तौर पे जो पार्टी सत्ता में होती है उस पर इस तरह के आरोप अक्सर लगाए जाते हैं कि वो निर्वाचन की प्रक्रिया को प्रभावित करने की कोशिश कर रही है। इसी दौर में मध्य प्रदेश में एक काफी बड़ी घटना हुई है जो मध्य प्रदेश की बालाघाट विधानसभा में हुई है। तो बालाघाट विधानसभा में क्या हुआ कि वहां पर जो डाक के जरिए वोट आए थे, यानी कि postal ballot, उनको समय से पहले खोलने के आरोप में वहां पर जो एक नोडल अधिकारी थे उनको चुनाव आयोग ने निलंबित कर दिया है। तो पहले मैं आपको बताऊंगा कि बालाघाट में वास्तविकता में क्या हुआ और फिर मैं आपको बताऊंगा कि यह postal ballot चीज क्या होती है, या फिर उल्टा कर देते हैं ऑर्डर, पहले बताता हूं कि postal ballot होता क्या है। देखिए, चुनाव के समय आप अपने जिस क्षेत्र में आपका वोट है वहां पर आप हो ऐसा आवश्यक नहीं है, ठीक है। जैसे मान लीजिए आप UPSC की तैयारी के लिए एक नजदीकी शहर में आके कोचिंग कर रहे हैं, खाली एग्जांपल के तौर पे आपको बता रहा हूं कि अगर आप UPSC की तैयारी के लिए अपने घर के किसी नजदीकी शहर में आके तैयारी कर रहे हैं, लेकिन आपका वोट आपके गांव में है, आपके जिस कस्बे के आप रहने वाले हैं वहां पर हैं, तो आप चुनाव के दिन शायद जब तक आप अपने विधानसभा क्षेत्र नहीं जाएंगे तब तक आप वोट नहीं दे सकते। तो बड़े समय से यह मांग चल रही है कि नागरिकों को भी इस प्रकार का अधिकार दिया जाए कि मैं जहां पर हूं वहां पर अपने विधानसभा क्षेत्र के लिए वोट दे दूं। लेकिन याद रखिएगा, ऐसी कोई सुविधा अभी तक आम नागरिकों के लिए उपलब्ध नहीं है, ऐसी कोई सुविधा उपलब्ध नहीं है। जैसे मान लीजिए अगर मैं मुंबई में रहता हूं लेकिन मेरा वोट अगर मेरठ में है तो मुझे मेरठ जाकर ही वोट डालना पड़ेगा अगर जब भी लोकसभा या उत्तर प्रदेश के विधानसभा चुनाव होते हैं। अगर मैं मैं मुंबई में रह के कहीं और के लिए वोट डाल दूं, यह संभव नहीं है। लेकिन समाज के कुछ वर्ग ऐसे होते हैं जिनके लिए यह सुविधा सरकार ने प्रदान करी है, निर्वाचन आयोग ने प्रदान करी है, और इसी सुविधा को हम कहते हैं postal ballot. यह सुविधा वास्तव में किनको दी जाती है आपको मैं पहले बताता हूं। यह सुविधा आमतौर पे उनको दी जाती है जिनके पास कोई और विकल्प नहीं होता, जो अपने खुद के काम से बाहर नहीं गए हैं, जो सरकारी काम से बाहर गए हुए हैं, जैसे सेना के जवान। सबसे पहले postal ballot की सुविधा जो मिलती है वो मिलती है सेना के जवानों को।
कि भाई मान लीजिए मध्य प्रदेश में चुनाव है, मध्य प्रदेश का यार कोई सैनिक है, वो अभी सरहद पे तैनात है, तो अब वो सरहद से छुट्टी लेकर वोट डालने तो नहीं आएगा ना, और उसका काम जो है बड़ा महत्वपूर्ण है, देश के लिए बहुत जरूरी है कि वो व्यक्ति वहां पर तैनात रहे, तो उनको यह सुविधा मिलती है, ठीक है, कि सेना का जवान जो है वो Postal Ballot के जरिए वोट दे सकता है। दूसरा, चुनाव के समय जिनकी ड्यूटी लगती है, जिसको हम कह सकते हैं चुनाव कर्मी, कि जैसे मैं आपको अपने पिताजी का उदाहरण देता हूं कि यार मेरे पिताजी एक सरकारी अफसर थे, तो जब भी लोकसभा या विधानसभा चुनाव होते थे उनकी हमेशा ड्यूटी लगती थी, और आमतौर पे चुनाव की ड्यूटी जहां पे आप तैनात होते हो वहां नहीं लगती, ठीक है। तो जैसे मान लीजिए मेरे पिताजी की पोस्टिंग अगर मान लीजिए बुलंदशहर में थी, तो उनकी ड्यूटी कहीं जाके लगती थी इटावा में, एग्जाम्पल के तौर पे आपको बता रहा हूं। तो अब वो इटावा, उनको इटावा जाके रहना पड़ता था कुछ समय के लिए जब तक वो शांतिपूर्ण चुनाव वहां पे संपन्न ना कराएं, ठीक है। तो अब ऐसे में उनका खुद का वोट देने का अवसर तो चला गया। तो ऐसे में क्या होता है, जो चुनाव कर्मी होते हैं उनको यह सुविधा मिलती है कि वो Postal Ballot के जरिए चुनाव दे सकते हैं, माफ कीजिएगा वोट जो है वो दे सकते हैं। इसके अलावा ऐसे लोग जो अभी नजरबंद हैं, याद रखिएगा नजरबंद, जो लोग जेल में हैं उनको अधिकार नहीं है, लेकिन जिनको नजरबंद किया गया है, जिसको हम कहते हैं प्रिवेंटिव डिटेंशन। मान लीजिए जैसे कई बार होता है ना, चुनाव के आसपास सरकार ये करती है कि भाई कुछ ऐसे लोगों को जिनसे शांति ध्वस्त होने की आशंका है, ऐसे लोगों को नजरबंद कर लेती है। तो ऐसे लोगों को यह अधिकार होता है, या किसी और कारण से, किसी और राजनीतिक कारण से, किसी और सामाजिक कारण से कुछ लोगों को आपने अपने घरों में बंद करके रखा है। जो लोग जेल गए हैं उनको यह अधिकार नहीं है। जेल के कैदी ये नहीं कह सकते कि भैया हमको भी Postal Ballot का अधिकार दो, नहीं। लेकिन जो लोग प्रिवेंटिव डिटेंशन में हैं उनको यह अधिकार दिया जाता है। और इसके अलावा 80 साल से अधिक आयु के लोगों को, 80 प्लस आयु के लोग, भाई वो ऑब्वियसली वो वृद्ध हैं, तो हालांकि आपने चुनावों के समय अक्सर अखबारों में फोटो छपती है कि 100 साल का व्यक्ति वोट देने गया, लेकिन वो अच्छी बात नहीं है ना। आप भाई 80 साल से ऊपर का व्यक्ति अगर वो बीमार है तो और वो नहीं चलने फिरने लायक है, तो इसका मतलब ये नहीं है कि उसका वोट देने की क्षमता उससे छीन ली जाए, उसको भी Postal Ballot का अधिकार दिया जाता है। और इसी तरह से दिव्यांग मतदाता, ऐसा मतदाता जो शारीरिक तौर पे अक्षम है, तो ऐसे दिव्यांग मतदाताओं को, पर इन दोनों के लिए आपको पहले अपना पंजीकरण कराना पड़ता है। इन दोनों के लिए आपको पहले रजिस्ट्रेशन कराना पड़ता है चुनाव आयोग में कि मैं या तो 80 साल से ऊपर का मतदाता हूं या फिर मैं एक दिव्यांग मतदाता हूं और मुझे Postal Ballot की सुविधा चाहिए। इसका आप पंजीकरण कराते हैं तो आपको यह प्रक्रिया मिलती है। तो ये ऐसी पांच कैटेगरीज हैं, इनको Postal Ballot जो होता है, डाक मत जिसे हम कहते हैं, वो इनको प्रदान किया जाता है। ये क्या हुआ यार, हाँ चलिए, तो इन लोगों को Postal Ballot की सुविधा दी जाती है इन पांच कैटेगरी के लोगों को। ये क्लियर है, इसमें तो कोई दिक्कत है नहीं, यहां तक आपको पता है।
तो पहले क्या होता था, postal ballot में मान लीजिए उदाहरण के लिए कोई व्यक्ति है जिसकी मान लीजिए कोई व्यक्ति चुनाव, सबसे बड़ी संख्या इसमें चुनाव कर्मियों की ही होती है, आमतौर पर चुनाव कर्मी ही वोट डालते हैं। यह याद रखिएगा, यह सुविधा उनके लिए नहीं है। मैं आपको फिर बता दूं, अगर आप इन पांच कैटेगरीज में नहीं आते तो आपको postal ballot की सुविधा नहीं है। अगर आप नौकरी करने के लिए एक शहर से दूसरे शहर गए हो और आप अब अपने जहां पे आपका वोट है वहां नहीं रहते, तो postal ballot की सुविधा आपको नहीं मिलती, यह आपको याद रखना है, ठीक है। तो postal ballot, ये बात याद रखिएगा, ये बिल्कुल भी मत सोचिएगा कि मैं दूसरे शहर में रहता हूं तो मैं postal ballot से वोट दे दूंगा, नहीं, आपको आपके होम टाउन जाना पड़ेगा, जहां पे आपका वोट है वहीं पे आपको वोट देके आना पड़ेगा, ठीक है। तो अब क्या होता है, आमतौर पे पहले यह होता था एक तरीका जो बहुत प्रचलित था कि आप डाक से भेजते थे कि भाई मान लीजिए मैं मध्य प्रदेश में चुनाव हो रहा है तो मान लीजिए मैं ग्वालियर विधानसभा क्षेत्र में मैं मतदाता हूं, तो ग्वालियर विधानसभा मैं अपना वोट डाल के एक फॉर्म बारह भरने के बाद मुझे चुनाव में वो वोट मिल जाता था, उस पर टिक लगा के जो भी मुझे उस पर एक अपना वोट मार्क करके हस्ताक्षर करके उसके बाद मैं डाक द्वारा ग्वालियर के निर्वाचन जो निर्वाचन अधिकारी थे उनको भेजता था। तो इसको लेके शिकायत ये आती थी कि यार ये जो होता है डाक में तो बहुत सारे वोट खो जाते हैं, भाई ये होता है, भारतीय डाक है, इस, इस तरह की परंपरा रही है। तो कम से कम अभी भी सेना वगैरह के अधिकारियों के, के वोट जो है वो डाक से ही आते हैं, लेकिन बाकी क्षेत्रों के जो लोग हैं, मान लीजिए जैसे मध्य प्रदेश में चुनाव हो रहा है तो वहां पर अधिकारियों के लिए एक बैलेट बॉक्स ही रख दिया जाता है कि आप अपना वोट उसमें डाल सकते हो और लिफाफे पे आपको लिखना होता है कि ये कौन से विधानसभा क्षेत्र का वोट है। तो तो उसके बाद जब वो वोट इकट्ठे हो जाते हैं तो वो आपके विधानसभा क्षेत्र के पोलिंग बूथ को भेज दिए जाते हैं कि भैया ये रहा। और आमतौर पे कलेक्ट्रेट में कहीं पर एक सीसीटीवी लगा हुआ कमरा होता है, वहां पर इनको सुरक्षित रखा जाता है। अब होता क्या है कि ये वोट जो है हो सकता है ये कई विधानसभा क्षेत्रों के एक साथ आ गए हों, ठीक है। तो आमतौर पे इनका लिफाफा खुलता है और अभी वोट गिरे नहीं जाते, कोई गणना नहीं की जाती, बस ये देखा जाता है कि वोट कौन से विधानसभा क्षेत्र का है, उस हिसाब से बंडल बनाए जाते हैं। और बंडल बना के, क्योंकि भाई मान लीजिए दस विधानसभा क्षेत्र हैं, दसों के लिए वोट डले हैं, ठीक है, तो यह बहुत आवश्यक है कि सही विधानसभा क्षेत्र में वो वोट जाए, ठीक है। एक जिले के अंदर कई सारे विधानसभा क्षेत्र होते हैं, ये हम जानते हैं। मध्य प्रदेश में भाई जिले कितने हैं, जिले तो चालीस पचास ही होंगे, लेकिन विधानसभा क्षेत्र तो वहां पे कितने, दो ढाई सौ है ना। तो अब क्या होता है, विधानसभा क्षेत्रवार उन उन वोटों का बंटवारा होता है। तो जैसे बालाघाट जिला जो है उसका कलेक्टर जो है वो वहां का मुख्य निर्वाचक अधिकारी है, सारे वोट उसके पास आ गए। अब वो क्या होता है, आमतौर पे केवल उनके लिफाफे को देखा जाता है कि ये कौन से विधानसभा क्षेत्र का है और उसके अनुसार उनके बंडल बना के, ताकि वो उसी विधानसभा क्षेत्र के वोटों में जोड़ा जाए, इस तरह से ये बंडल बनाया जाता है। यहां तक समझ में आ गया, सिंपल प्रक्रिया है। तो जिस दिन पहले गणना शुरू होती है सबसे पहले डाक वाले मत ही गिने जाते हैं, उसके बाद ईवीएम मशीन की गणना होती है और डाक मतों को ईवीएम मतों में जोड़कर आखिरी जो मतों की संख्या होती है वो हमको प्राप्त हो जाती है। यह हो गई सामान्य चुनाव की प्रक्रिया। बालाघाट में क्या हुआ एक बार आपको यह बता देता हूं। बालाघाट में यह सब चीजें हो गई कि आमतौर पे लोगों ने चुनावी अपने वोट डाले डाक से, डाक वाले वोट जो है वो यहां तक पहुंच गए और अब डाक वाले वोट जो आ गए उनको विधानसभा वार जो व्यवस्थित करने का काम था यह काम किया जाना था। और देखिए मतपत्र जो होते हैं वो उनमें लोकतंत्र की आत्मा बसती है, तो इसलिए मतपत्र का जब भी इन इनके साथ कोई भी काम किया जाता है तो जितने भी प्रत्याशी होते हैं और राजनीतिक दल होते हैं उनके एजेंट्स को बुलाया जाता है कि आप जो है यहां पर उपस्थित रहें, हर चीज आपके सामने ही करी जाएगी ताकि किसी तरह का कोई संशय ना हो जाए कि इनमें कोई गड़बड़ी हुई है। यह बात सही है, इसमें कोई डाउट नहीं है, अच्छी व्यवस्था है। तो बालाघाट में जो गड़बड़ हुई वो बस ये हुई कि बालाघाट में ये मतपत्रों की जो व्यवस्था करने जानी थी, विधानसभा क्षेत्रवार जो विधानसभा क्षेत्रवार जो व्यवस्था करी जानी थी वो काम किया जाना था तीन बजे, दोपहर तीन बजे ये काम किया जाना था। सभी सभी प्रतिनिधियों को जो पत्र गया था उसमें लिखा था कि रोज हमारे पास कुछ कुछ वोट आ रहे हैं और रोज हम इन बंडलों को खोलेंगे और विधानसभा क्षेत्रवार उनकी गड्डियां बना के रखेंगे। यह काम तीन बजे किया जाएगा। लेकिन किसी कारणवश, अब यह क्यों हुआ, किसने किया, इसमें किसकी गलती थी, यह काम जो है दो बजे शुरू कर दिया गया। दो बजे जब कुछ लोगों ने देखा कि यह काम चल रहा है तो उन्होंने इस पर आपत्ति जताई, उसका वीडियो बनाया, वो वीडियो वायरल हुआ और मध्य प्रदेश में जो विपक्षी दल है उसने तुरंत इसको मुद्दा बनाया। तुरंत उसने कलेक्टर को का तबादला करने की मांग करी, मुख्य सचिव का तबादला करने की मांग करी, मध्य प्रदेश के निर्वाचन आयोग से शिकायत करी, भारत के निर्वाचन आयोग से शिकायत करी, जो कि सही है, ये शिकायत की जानी चाहिए क्योंकि चुनावी प्रक्रिया में किसी भी तरह की गड़बड़ी जो है वो बर्दाश्त नहीं की जानी चाहिए। तो निर्वाचन आयोग ने इस प्रक्रिया पर आज कठोर कार्रवाई करी है। निर्वाचन आयोग ने यह कहा है कि इस बात का वहां पे सारे में सीसीटीवी लगे हैं, इस बात को हम सुनिश्चित कर सकते हैं कि वहां पर किसी भी वोट को गिना नहीं गया है, कोई भी गलत तरह का वोट वहां पर नहीं जोड़ा गया है या फिर जो वोट डाले गए उनको हटाया नहीं गया है। ये सारी फुटेज हम देख सकते हैं, दिखा सकते हैं ताकि किसी भी प्रकार का संशय ना रहे। तब भी ये जो गड़बड़ी हुई है कि ये समय की जो आपने गलत घोषणा की जिसके कारण ये एक भ्रांति फैली, एक भ्रम फैला, इसके इस पर कार्रवाई करते हुए निर्वाचन आयोग ने नोडल अधिकारी को निलंबित कर दिया है और इस मामले की जांच के भी आदेश दे दिए हैं। देखिए, निर्वाचन में अगर कई बार बहुत बड़ी गड़बड़ी पाई जाती है तो आमतौर पे वहां पर पुनर्निर्वाचन की का भी आदेश निर्वाचन आयोग दे सकता है। लेकिन इस बात को भी समझिए कि पोस्टल वोट्स जो होते हैं उनकी संख्या ऐसी कोई बहुत ज्यादा नहीं होती। हर विधानसभा क्षेत्र में कुछ सौ ही वोट इस प्रकार के आते हैं।
और मेरे ख्याल से अगर balaghat के किसी भी विधानसभा क्षेत्र में बहुत क्लोज मुकाबला नहीं हुआ तो यह विवाद जो है अपने आप समाप्त हो जाएगा। हां, यह विवाद थोड़ा तूल पकड़ेगा। मान लीजिए अगर बाला, balaghat के कुछ क्षेत्रों में जो, जो चुनाव का फैसला है वो 150 वोटों के अंतर से हुआ, तो शायद ये मामला जो है आगे और भी तूल पकड़ेगा। खैर, वो जब भी होगा हम उसको देखेंगे। आज के लिए इंपॉर्टेंट ये था कि postal ballot होता क्या है, कैसे काम करता है, ये चीज हमको पता होनी चाहिए। मैं आशा करता हूं कि इस वीडियो से आपको यह समझ में आ गया होगा। जाने के पहले मैं आपको एक बार बता दूं कि भाई हमारा P2I बैच जो है उस पे अभी लग गई है एंड ऑफ मंथ सेल, तो अगर आप उससे नहीं जुड़े हैं तो कृपया उससे तुरंत जुड़ जाइए। एजे लाइव कोड लगाकर अब आप इसको प्राप्त कर सकते हैं मात्र 22,999 में। इवनिंग बैच है शाम 6 बजे वाला, 14 दिसंबर से प्रारंभ हो रहा है और ये सेल जो है ये केवल 30 तारीख तक है, यानी कि आज 28 तारीख हो गई, 29 30 दो दिन और हैं आपके पास। अगर आप तब तक इससे नहीं जुड़े तो आपको ये चौबीस नौ सौ निन्यानवे का ही मिलेगा जो इसका दाम होता है एजे लाइव कोड के साथ। पर अभी दो दिनों के लिए, ढाई दिन के लिए, आज का दिन भी है, एजे लाइव कोड के साथ इसका दाम बाईस नौ सौ निन्यानवे किया गया है। और अगर आप हमारे बैच 4 से जुड़ना चाहते हैं जो कि 23 तारीख को शुरू हुआ था, 23 नवंबर को, तो आप उससे भी एजे लाइव कोड लगाकर अभी जुड़ सकते हैं। उसका दाम भी अभी 22,999 है। तो बिल्कुल आप इससे तुरंत जुड़ जाइए, अपनी तैयारी को व्यवस्थित कीजिए। याद रखिए ये P2I बैच है, प्रारंभिक परीक्षा, मुख्य परीक्षा, साक्षात्कार, सबकी तैयारी आपकी ये पूरी तरह से कराएगा। तो जल्दी से इस बैच से जुड़िए और अपनी तैयारी को एक सही आकार प्रदान कीजिए। इस सत्र से जुड़ने के लिए आप सभी का बहुत-बहुत धन्यवाद।
हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS Hindi.